नमस्कार दोस्तों, Anjani kitchen में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने किचन में बनाने वाले हैं दही बड़े। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Dahi vada बनाने के लिए सबसे पहले हमें दो कटोरी उड़द की दाल, एक कटोरी मूंग की दाल और एक कटोरी चने की दाल को रात भर भिगो के रख लेना है। अगर आप चाहें तो तीन से चार या चार से पाँच घंटे भी भिगो के रख सकते हैं। मैंने अपनी दाल को भिगो लिया था देखिए, और ये अच्छी तरीके से भीग चुकी हैं। अब इसे हमें मिक्सी जार में डाल के पीसना है। पीसने से पहले इसे अच्छी तरीके से धुल लेना है, उसके बाद हमें इसको मिक्सी जार में डालना है। तो दालों को मिक्सी जार में डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे कुछ हरी मिर्च और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा लहसुन और कुछ कटी हुई अदरक, और इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पीसना, हल्का दरदरा ही रखना है। देखिए दोस्तों, मैंने अपनी दाल को पीस लिया है। ये काफ़ी दरदरी है, इसका टेक्सचर देखिए, ये एकदम सॉफ्ट नहीं है मैदे जैसे, ये थोड़ी दरदरी रहनी चाहिए। अब अब इसे हमें छः से आठ मिनट तक के लिए ऐसे चलाना है, जिससे ये दाल हल्की हो जाए और इसका जो वो ज़्यादा हो जाएगी दाल। इस तरह करते करते, मिक्स करते करते ऐसे दाल का वो बढ़ जाएगा और दाल का जो वज़न है वो थोड़ा घट जाएगा और पानी में ये दाल तैरने लगेगी। अब जब तक ये फेंट रही है तब तक हम चलते हैं अपने मट्ठे में छौंका लगाने, और इसको हम तब तक फेंटेंगे छः से आठ मिनट के लिए। तो देखिए दोस्तों, मट्ठा चौंकने के लिए हमने तेल को गरम कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा एक चम्मच, और डालेंगे एक चम्मच हींग, और इसका छौंका अब हम लगा देंगे अपने मट्ठे में। तो देखिए दोस्तों, अब हम इसमें छौंका लगा देंगे और इसको खोलेंगे नहीं, जिससे हमारा जो अंदर का टेस्ट है वो बाहर ना आ पाए। और अब हम इसको रेस्ट पे रख के अब चलेंगे अपनी दाल को देखने। तो देखिए दोस्तों, मेरी दाल अच्छी तरीके से फेंट चुकी है छः से आठ मिनट के बाद। अब हम इसको पानी में डाल के चेक करेंगे क्या ये सही तरीके से फेंट गई और इसका वज़न कम हुआ या नहीं। देखिए इस कटोरी में हमने ये दाल डाली थोड़ी सी और देखिए ये पानी में ऊपर आ गई एकदम अच्छी तरीके से। इसका मतलब हमारी दाल अच्छी तरीके से फिट चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच नमक डालेंगे और चुटकी भर या आधा चम्मच हम इसमें हींग डालेंगे, जिससे हमारे बड़े का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। इसमें हम और कुछ मिर्चा वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे, क्योंकि हमने सब कुछ मिक्सी जार में डाल लिया था दाल को पीसते वक्त। बस इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से डाल के मिक्स करना है। तो देखिए दोस्तों, दही बड़े बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल चढ़ा दिया और मेरा तेल गर्म हो चुका है। अब हम दाल को कुछ इस तरीके से हाथों में लेंगे और ऐसे डालेंगे, कुछ इस तरीके से।
ऐसे हमें हाथों में उठाना है और ऐसा गोल शेप दे के उसको तेल में डालना है। लो फ्लेम पे पकाना है, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना, वरना जो ऊपर की लेयर है वो तो पक जाएगी लेकिन बड़े जो है अंदर कच्चे रह जाएंगे। तो इसलिए हमें एकदम लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट या दो से तीन मिनट पकाना है अच्छी तरीके से। ऊपर की लेयर गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। देखिए दोस्तों, मेरे जो बड़े हैं वो हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, लेकिन अभी अभी हमें इन्हें और पकाना है और गोल्डन ब्राउन करना है। तो दोस्तों, जब तक हमारे दही बड़े पक रहे हैं तो दूसरी तरह हम देखते हैं अपने तड़के वाले मट्ठे में हम डाल लेते हैं दो चम्मच नमक। तो इससे क्या होगा, इस दही तड़के वाले मट्ठे में भल्ले पकने के बाद, मतलब बड़े पकने के बाद, इसी में हमें डालना है, सोक करना है, जिससे थोड़ा थोड़ा मट्ठा थोड़ा थोड़ा मट्ठा उसके अंदर सोक हो जाए, मतलब एब्जॉर्ब कर ले हमारा Dahi vada. तो देखिए दोस्तों, मेरे दही बड़े पक चुके हैं, बड़े मतलब, और ये देखिए इतना गोल्डन ब्राउन होना चाहिए। इसका कलर देखिए कितना बढ़िया है, इतना ही होना चाहिए, ना तो इससे ज़्यादा डार्क होना चाहिए ना इससे ज़्यादा हल्का कलर होना चाहिए। तो चलते हैं अब इसे सोक कराने के लिए अपने तड़के वाले मट्ठे में। तो दोस्तों, बड़ों को अगर हमें तड़के वाले मट्ठे में सोक करना है तो उसको कुछ इस तरीके से हल्के हाथों से प्रेस करना है और फिर उसके बाद हमें तड़के वाले मट्ठे में डाल देना है, जिससे जो मट्ठा है अच्छी तरीके से बड़ों के अंदर चला जाएगा। हमें इसी तरीके से सारे बड़े इसमें डाल देने हैं। तो देखिए दोस्तों, मेरे जो दही बड़े हैं वो तड़के वाले मट्ठे में सोख हो रहे हैं। सोख होने के लिए तीन से चार घंटे का समय लगता है और अब हम इसे दही बड़ों को इसी मट्ठे में स्टोर करके रखेंगे और जब हमें सर्व करना हो तो हम इससे इसको निकाल के दूसरी चीज़ें डाल के इसे सर्व कर सकते हैं, जैसे दही, हरी चटनी, लाल चटनी, भुना हुआ जीरा और कुछ लाल मिर्च, चाट मसाला, इस तरह की चीज़ें डाल के सर्व करते हैं। बाकी टाइम हमें इन बड़ों को इसी के अंदर ही छोड़ देना है। तो चलिए अब हम अपने बड़ों को सर्व करते हैं। तो देखिए दोस्तों, मेरे दही बड़े तैयार हैं, लग रहे हैं ना स्वादिष्ट। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। अब हम मिलेंगे अपने नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और थैंक यू.